नवश्कार दोस्तों, डायेट एंड फिटनेस में आपका स्वागत है, मैं हूँ आपकी host अर्टिशन अकांग शा और आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं वेजिटेरियन यानि की शाकाहारी लोगों के लिए 10 ऐसे पदात जो उनके हार्ट यानि की रिदय की सेहत के लिए अच्छे होते हैं दोस्तों जैसे कि आपको पता है कि आज कल की हमारी लाइफस्टाइल जो है जीवनचैली जो है वह काफी बदल रही है और उसके कारन कायी सारी रिदय की बिमारिया भी पैदा हो रही है बहुत ही कम उम्र में बहुत सारे लोगों को कुछ न कुछ रिदर की बिमारी दिखाई देती है, बहुत कम उम्र में heart attack जैसी खतरना घटना भी बहुत लोगों के साथ हो जाती है, तो इसलिए दोस्तों ये बदलती जीवन चैली के साथ हमारे आहार का या फिर हमारे जो exercise होत करता है आपकी heart यानि कि आपकी रिदय की सेहत के लिए, दोस्तों आपको पताए होगा कि मान सहारी लोग जो होते हैं, उनके आहार में फिर भी मचली है या फिर अंडे है, ऐसे पदात वो ले सकते हैं, जो कि रिदय की सेहत के लिए काफी जादा अच्छे होते हैं, क्योंक नहीं खाते हैं, मचली नहीं खाते हैं, उन्हें बहुत ज़्यादा ये सवाल आता है कि ऐसे कौन से पदात हैं, जो हम हमारे आहार में ले सकते हैं, ताकि हमारे रिदय की सेहत अच्छी रहें, तो इसलिए दोस्तों आज की हमारी वीडियो में हम यही देखने वाले हैं कि आहारी लोगों के लिए ऐसे 10 पदात, जो उनकी हार्ट के रिदय की सेहत के लिए काफी अच्छी होते हैं, और जिसे की शाकाहारी लोगों के साथ साथ मांसाहारी लोग भी अपने आहार में जरूर ले सकते हैं, और दोस्तों आज की वीडियो में जो हम यह सारे पदात दे पर यह market में मिल जाता है तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के देखते हैं कि आज की हमारी लिस्ट में ऐसे कौन-कौन से पदात शामिल है और दोस्तों आखिर में मैं आपको बहुत ही इंट्रेस्टिंग ऐसा एक पदात बताऊंगी तो आप इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें और अगर आपने अभी तक मेरे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चानल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए सबसे पहला हम देखने वाले हैं साबुत अनाच साबुत अनाच यानी की वोल ग्रेंस भी से कहा जाता है अलग-अलग प्रकार के अनाच जो भी हम लेते हैं आज कल क्या हुआ है दोस्तों जैसे मैंने कहा कि लाइस्टाइल हमारी बदल रही है उसके कारण मैदे की चीज़ें जो है तो कोलेस्टरॉल को नियंत्रण करता है या फिर वजन नियंत्रण में भी मदद करता है तो इसलिए फाइबर की कमी आहार में नहीं होने चाहिए और फिर इसलिए साबुत अनाच जो होते है उसमें काफी अच्छी मात्रा में इसलिए फाइबर या फिर डायटरी फाइबर के साथ-साथ आयन है मैगनेशिम है कई सारे वी विटेमिन्स है यसे कई सारे पोशक तत्व भी हमारे शरीर को मिल जाते है तो गेहु, जवार, बाजरा, ओट्स या फिर बार्ली जो होता है ऐसे कई सारे साबुतनाज है जिनका आपको आपके आहर में सामावेश करना है दूसरा पदात है हरी पत्तेदार सबजया तो हरी पत्तेदार सबजया भी फाइबर से भरपूर होती है फाइबर की काफी अच्छी मात्रा इनने पाई जाती है और fiber के साथ-साथ calcium है, iron है, folic acid है, इसे कई सारे जरूरी पोशक तत्व भी इससे हमारे शरीर को मिलते है, तो इसलिए जो हरी सबजया होती है, वो आपको आपके आहर में जरूर लेनी है, अगर possible होता है तो एक meal में, यानि कि दिन भर के तीन आहर में से एक आहर में आपको य कुछ-कुछ लोग होते है, जो रोटी सबजी खाते है अपने नाच्टे में, जो भी अच्छा है, लेकिन अगर ब्रेक्फस में आप कुछ और ले रहे हो, तो दूपर के खाने में या रात के खाने में, आपको एक हरी पत्तेदार सबजी जरूर रखनी है, मेथी है, मूली है, पालक है या फिर जो भी आपको पसंद inhabit या वो सबजी आप ले सकते हो, है क्या होता है, फाइल के कारण ब्लड वेसल्स में जो वसा के जमने का खत्रा होता है, वसा है या फिर कोलेस्ट्रॉल जमता है, उस खत्रे को भी ये कम कर देता है, और आपको पता भी होगा दू मार्केट में मिल भी जाती है और पोशक्तत्वों से भरपूर भी होती है हरी सब्जियों के बाद तीसरा जो पदात है हमारा सलाद सलाद का सामवेश बहुत कम लोग अपने औहार में करते हैं यार कि अगर आप देखा है तो आपको दिखाई नहीं रहेगा कि सलाद जरूर जो लोग ऐसा आप डायाट करते हैं और अगर सलाद अप अच्छा परियायह wrapsे हो जाता है क्योंकि कच्ची सबजیا उसमें जो होती है उससे आपको काफी अच्छी मात्रा में फाइबर, डायेटरी फाइबर मिल जाता है और फिर उसके कारण रिदय की कई सारी बिमारीों को ये दूर रखता ही है लेकिन उसी के साथ साथ पाचन के लिए काफी अच्छा होता है हमारा प्रेशर नियंद्रत रखता है गाजर मूली पत्ता गूबी या फिर प्लीन टमाटर प्यास की स्लाइस बना के आप ले सकते हो ककडी ले सकते हो किसी भी एक प्रकार के सलाद का सामावेश भी आपको आपके आहार में जरूर करना है रिदय के स्वास्ते के लिए चौथा पद प्रकार के या फिर विटमिन-C फल जो होते है संद्रा मुसम भी है या बाकी के फल भी आप ले सकते हो पपीता है या फिर अनार है जो भी फल आपको पसंद है वो आपको जरूर आपके आहार में लेना चाहिए फल जो होते है वो खासतार पर आपको स्नाकिंग के समझ पे है ताकि क्या हो जाता है कुछ अनहल्दी आप खाते हो जैसे की छिप्स है या पिर कुछ नमकीन है बिसकिट है ऐसी चीजे खाने से अच्छा है कि आप अगर कोई एक सेब या फिर कोई फल अगर आपके आहार में लेते हो तो उससे बहुत ज्यादा पोशन शरीर को मिलता ह विटमिन A है, विटमिन C है, डायेटरी फाइबर भी है, ऐसे सारी जो healthy जरूरी चीज़े होती है, वो आपको इसमें मिलती है, और अगर आप chips जैसे चीज़े खाते हो, तो आपको पता है क्या होता है, उसमें processed चीज़े सबसे पहले तो ये होती है, ज्यादा नमक है, ज्यादा तेल में तली जाती है, तो ये किसी भी प्रकार से healthy नहीं रहती है हमारे रिदय के स्वास्ते के लिए, इसलिए उसकी जगय पर अगर आप फल लेते हो, तो BP नियंतरन है, या फिर हमारा वजन नियंतरत करने के लिए भी ये मदद करता है, और जैसे कि आपको पता होगा कि heart की बिमारी यानि कि किसी भी प्रकार की रिदय की बिमारी से अगर आपको बचके रहना है, तो आपका वजन नियंतरन होना काफी ज़्यादा आवश्यक है, तो इसलिए ताजे ताजे पल जो आते है, वो ही आप ले सकते हो, पाच्वा पदात है अक्रोड, अक्रो या फिर अंड है, इसे ओमेगा-3 fatty acid मिलता है शरीर को, जो कि रिदय की सेहत के लिए अच्छा होता है, तो उसी प्रकास से शाकाहारी स्रोत की अगर हम बात करें, तो अक्रोड काफी अच्छा परियाय हो जाता है, ओमेगा-3 fatty acid के साथ साथ म्यूफा का भी अच्छा स्रोत म होता है, तो जैसे मैंने कहा कि unhealthy चीजे खाने से अच्छा है, आप फलो की साथ साथ अक्रोड या फिर सुखा मेवा भी जरूर ले सकते हो, छटा पदात है बादाम, अक्रोड के बाद बादाम भी काफी अच्छे होते है, काफी healthy होते है, potions से वरपूर होते है, vitamin E है और fiber है इसके काफी ज्यादा अच्छी मात्रा भी बादाम में होती है, तो रोजाना अगर आप भीगो के 5-6 या फिर 3-4 बादाम भी खाते हो, तो वो भी आपकी रिदय की सेहत के लिए काफी अच्छा रहेगा, बादाम और अक्रोड के साथ आपको एक चीज ज़रूर ध्यान वही आपको लेने है, अगर पॉसिबल होता है, तो थोड़ा भीगो के आप ले सकते हो, या फिर जैसे सूखे प्लेन आते है, वैसे ही लेने है, नमगी नहीं लेने है, क्योंकि उसमें नमक की मात्रा ज्यादा होती है, तो आपके बलड प्रेशर पे ये बुरा असर डाल सक करते है, अगर आप अलसी अभी भी नहीं खाते हो अपने आहार में, तो इसका सामावेश आपको आपके आहार में अब से जरूर चालो कर देना चाहिए, क्योंकि हमारे देदय की सेहत के लिए काफी ज़्यादा अच्छी होती है, फाइबर के साथ-साथ-साथ-साथ-साथ- अलसी में लिगनानस नामक घटक भी होते है, जो भी हमारे रिदय की सेहत के लिए काफी ज़्यादा अच्छी होते है, आठवा पदात है बीज, बीज यानि की सीड्स, तो अलग-अलग प्रकार के बीज आजकल रोस्टेट सीड्स आजाते हैं मार्केट में, जिसमें अलसी होते हैं, अलसी के साथ, चीयाशी, सूरजमुकी है, कदू है, ऐसे सारी सब्जी या फिर फलो की बीज उसमें होते हैं, वो काफी ज़्यादा हेल्दी होते हैं, फाइबर और ओमेगा-3 से बर पूर होते हैं, उसी के साथ जिंक जैसे भी पोशकतत्व इसमें मौझूद होत ऐसे सारे पदातों का सामवेश जब या पाहार में करते हो तो आपका ब्लड प्रेशर रक्त चाप नियंतरित रहने में मदद होती है, आपको यह भी पता होगा कि रक्त चाप भी रिदय की बिमारियों से जुड़ा हुआ होता है, तो अगर आपका रक्त चाप ज्यादा है त और बुरे कोलेस्टरॉल को घटाने के लिए भी ये काफी अच्छा होता है, नौवा पदात है Oats, तो fiber युक्त पदात जो थे उसमें Oats भी शामिल है, complex carbohydrates का काफी अच्छा स्रोथ होता है, और fiber की मात्रा इसमें काफी अच्छी होती है, तो आपको लेने के लिए काफी अच् साथ वजन को नियंतरत रखने के लिए भी ये काफी ज़्यादा अच्छे होते है, तो plain oats जो मिलते है, वो आपको लेकर आने है market से, और उसके अलग-अलग पदात आप बना सकते हो, इल्ली, डोसा है, उपमा है, जो भी आपको बसंद है, उस प्रकार से oats बना के ले सकते हो oats की काफी अच्छी बात ये है, कि एक बार आप खा लेते हो, तो काफी लंबे समय तक आपका पेट भी भरया रखता है, और जिन जिन लोगों को रदय की कोई समस्या या फिर diabetes है, ऐसे लोगों के लिए भी ये काफी अच्छा ऐसा पदात है, और दूस्तों हमारा दसवा प खाने से आपके रदय की सेहत पढ़ती है, लेकिन बाकी कुछ खाने से अच्छा है, खास तोर पे जबी आपको sweet craving आती है, मीठा काने की इच्छा होती है, तो dark chocolate जो होता है, उसका एक टुकड़ा आप ज़रू ले सकते हो, anti-oxidant से ये भरपूर होता है, तो इसे के कारण हम शुगर वाले जो चॉकलेट होते है, जो शक्कर से वरपूर होते है, ऐसे बेचते है, तो minimum 70% तक उसमें cocoa का प्रमान होता है, वो होना चाहिए, और चॉकलेट है, तो इसलिए जादा मात्रा में जरूर आपको नहीं लेना है, सही मात्रा में, यानि कि जैसे मैंने कहा कि आते हो तो आपको पता है क्या होगा, आपका वजन बढ़ेगा, और कोई भी चीज बहुत जादा मात्रा में, अत्रित मात्रा में, सेहत के लिए वैसे भी अच्छी नहीं होती है, आज की वीडियो के लिए बस इतना ही, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है, तो वीड अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर भी करें, हम मिलते हैं अगली वीडियो पे, गुडबाई!